सत श्री अकाल बेटा जी, किरचॉफ्स का सेकंड लॉ करते हैं, जिसको Kirchoffs voltage law भी बोला जाता है। यानी कि पिछले लॉ को हमने बोला था K C L, Kirchhoff's current law, इसको बोलेंगे K V L, Kirchhoff voltage law, short form में अगर बोलना हो। इसकी पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, फिर धीरे से धीरे इसे समझते हैं कि ये क्या कहना चाहता है। सबसे पहली बात, ये क्या बोल रहा है, the algebraic sum of all voltage gain and voltage drop या loss is zero in a close circuit. किसी भी क्लोज सर्किट में अगर हम एल्जेब्राइक सम करें, एल्जेब्राइक से समझ आया, यानी कि पॉजिटिव नेगेटिव का ध्यान रखकर अगर हम वोल्टेजेस के गेन को और वोल्टेजेस के लॉस को या ड्रॉप बोल देते हैं, उनको अगर ऐड करते हैं, सम करते हैं, तो हमें ज़ीरो ही मिलेगा किसी भी क्लोज्ड सर्किट में। ये हमारा सेकंड लॉ बोलता है, ये इसकी डेफिनेशन हो गई। अब जैसे हमने देखा था एल्जेब्राइक सम कैसे निकालें, तो पॉजिटिव नेगेटिव मानना पड़ेगा, किसी वोल्टेज को पॉजिटिव मानना पड़ेगा, कुछ वोल्टेज ड्रॉप को नेगेटिव मानना पड़ेगा। तो ये उसी तरह से बात हो रही है जिस तरह से किरचॉफ्स करंट लॉ में हो रहा था। वहां पर हमने क्या माना, आते हुए करंट को पॉजिटिव मान लिया और जाते हुए करंट को नेगेटिव मान लिया। यहाँ कन्वेंशन जो होगी वो थोड़ी सी अलग है, पर जैसे जैसे हम एग्जाम्पल करेंगे हमारे दिमाग में बैठ जाएगी। यानी कि इस सर्किट पे, इस सिंपल से सर्किट पर आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये क्या है, वी एक वोल्टेज दी गई है सर्किट में, और यहाँ क्या है, ये दो रेजिस्टर है। ये दो रेजिस्टर क्या करेंगे, ये इस जो दी गई वोल्टेज है इसको कंज्यूम करेंगे, यानी कि यहाँ वोल्टेज क्या हो जाएगा, ड्रॉप हो जाएगा। पर सब डिपेंड करेगा कि आप कन्वेंशन कैसे लेते हो, यानी कि आप किसको पॉजिटिव मानते हो, किसको नेगेटिव मानते हो। तो एक दिशा निर्धारित कर लेते हैं हम। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम इस तरफ चलें तो इस तरह से लूप्स यूज होती हैं Kirchoffs voltage law में, यानी कि अगर आप इस तरह चल रहे हैं तब आप क्या बता सकते हैं कि वोल्टेज का ड्रॉप का और वोल्टेज गेन का क्या एल्जेब्राइक सम है। तो हाँ, तो हमारे को कन्वेंशंस याद होने चाहिए, यानी कि हम क्या मानकर चलेंगे। तो हम जो कन्वेंशन है बहुत ही सिंपल तरीके से याद करते हैं, यानी कि अगर हम लूप में चल रहे हैं और हमें दिखा कि हम पॉजिटिव पोटेंशियल की तरफ जा रहे हैं तो उस पोटेंशियल को हम पॉजिटिव मानेंगे। अगर हमें लूप में चलते हुए दिखा कि हम नेगेटिव या लो पोटेंशियल की तरफ जा रहे हैं तो हम उसे नेगेटिव मानेंगे। यानी कि जिस दिशा में जा रहे हो, जिस डायरेक्शन में जा रहे हो, वहां पर देखो पोटेंशियल कैसा दिया है, तो उस हिसाब से आप उसको पॉजिटिव नेगेटिव कर सकते हो और तब आप उसका एल्जेब्राइक सम निकाल सकते हो। तो इस लूप में अगर हम देखें, ध्यान दीजिए, हमने माना कि हम इस तरफ से इस तरफ को जा रहे हैं, यानी कि यहाँ तो हमें सेल का पता ही होता है, ये नेगेटिव टर्मिनल होता है, ये पॉजिटिव टर्मिनल होता है। अगर मैं इस दिशा में जा रहा हूँ, अगर मैं इस दिशा में जा रहा हूँ तो मैं कौन से पोटेंशियल की तरफ जा रहा हूँ, हायर पोटेंशियल या पॉजिटिव पोटेंशियल की तरफ जा रहा हूँ? यस, तो ये मेरा पॉजिटिव, इसको मैं पॉजिटिव मानूंगा, ये कन्वेंशन है, मान रहे हैं हम। अब चलते हैं आगे, यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर कंफ्यूजन आ गई, रेजिस्टेंस में तो पॉजिटिव नेगेटिव होता नहीं, सेल में तो आसानी से मिल जाता है, यहाँ क्या करें? तो हमें आइडिया देगा कि आपने जो करंट की डायरेक्शन ली हुई है, देखिए यहाँ पर करंट किस तरफ जा रहा है, करंट जा रहा है इस तरफ, ऊपर की तरफ, फिर यहाँ से यहाँ जाएगा। तो करंट किस तरफ फ्लो करता है, higher potential to lower potential. यानी कि जब आप इस लूप में इस तरफ जा रहे हैं तो आप हायर पोटेंशियल में जा रहे हैं कि लोअर पोटेंशियल में? देखिए सारी लूप मतलब पूरे सर्किट में कैसे जा रहे हैं, यहाँ इस रेजिस्टेंस के थ्रू जब ये लूप जा रही है तो ये क्या बोलेगी कि हमें, हम कहाँ जा रहे हैं, हम लोअर पोटेंशियल की तरफ जा रहे हैं। आगे भी लूप का ये डायरेक्शन है, करंट क्या यहाँ से डायरेक्शन चेंज कर देगा, यही रहेगा क्योंकि सीरीज में है तो करंट सेम रहता है, तो हमारा करंट ऐसे निकलता जाएगा और इस तरह से हम ये लूप कवर कर रहे हैं। तो ये क्या होगा, पॉजिटिव वैल्यू मानूंगा, और ये क्या मानेंगे इसको, इस पोटेंशियल को क्या मानेंगे, नेगेटिव मानेंगे। यानी कि कैसे निकलेगा, वही फॉर्मूला है हमारा V is equal to I R, क्योंकि ये तो चलो सिंपली मिल जाएगा V, बट इसको कैसे निकालें, I पता है, बस R1 से मल्टीप्लाई करना है, तो वो वहां पे पोटेंशियल ड्रॉप मिल जाएगा। पॉजिटिव लेना चाहिए कि नेगेटिव, वो डिपेंड करेगा हमारे करंट की डायरेक्शन में। तो हमारे यहाँ की करंट की डायरेक्शन के साथ जाएंगे तो हम उसे नेगेटिव मानेंगे, क्योंकि करंट हमेशा higher potential to lower potential जाता है। तो कोई अगर मुझे पूछे बताइए इस रेजिस्टेंस में, यहाँ इस रेजिस्टेंस में ये पॉइंट हायर पोटेंशियल पे है कि ये पॉइंट हायर पोटेंशियल पे है, तो हम, तो हम यहाँ पर बोलेंगे कि ये लोअर पोटेंशियल होगा और ये हायर पोटेंशियल होगा। कैसे पता लग रहा है, क्योंकि करंट इस तरफ फ्लो कर रहा है, जिस तरफ करंट फ्लो करता है उस तरफ लो पोटेंशियल होता है। यानी कि इस लूप में अगर आप ये डायरेक्शन लेते हैं तो इसको नेगेटिव मानिए, आई आर वन क्या होगा, नेगेटिव होगा, पोटेंशियल ड्रॉप जो होगा वो नेगेटिव माना जाएगा, कन्वेंशन है हमारी। और उसके बाद यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, फिर भी आप लोअर पोटेंशियल की तरफ ही जा रहे हैं, तो आई आर टू क्या होगा, ये भी नेगेटिव होगा। अब अगर हम पॉजिटिव नेगेटिव का कन्वेंशन हमें याद है तो हम इस लूप को, जैसे इसने बोला एल्जेब्रिक सम कर लीजिए, एल्जेब्रिक सम निकालने के लिए हमने कुछ कन्वेंशन मान लिया कि एक डायरेक्शन ले लीजिए, एक राउंड में लूप में डायरेक्शन में चलते जाइए और आपको ये देखना है कि आप कौन से पोटेंशियल की तरफ जा रहे हैं। अगर पॉजिटिव की तरफ जा रहे हैं तो पॉजिटिव मानिए और नेगेटिव की तरफ जा रहे हैं तो नेगेटिव मानिए। तो अब एल्जेब्रिक सम निकालना है तो चलिए यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं, हम कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, बट यहाँ से स्टार्ट करें तो यहाँ कौन से पोटेंशियल की तरफ जा रहे हैं, हम पॉजिटिव पोटेंशियल की तरफ जा रहे हैं, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहे हैं। हमें वो देखना है कि हमारी डायरेक्शन क्या है। तो यहाँ पर मैं इसको लिख दूंगा plus V. वैसे लिखने की जरूरत नहीं होती है प्लस साइन, बट यहाँ पर मैंने प्लस लिख दिया जिससे याद रहे। अब यहाँ पर क्या हुआ रहा है कि हमें माइनस डायरेक्शन में जा रहे हैं लोअर पोटेंशियल में। कितना पोटेंशियल ड्रॉप होगा यहाँ पे, आई करंट है और आर वन अगर रेजिस्टेंस है तो कितना होगा, आई आर वन. अब ये भी सेम ही डायरेक्शन में करंट जा रहा है और हमारी लूप भी उसी डायरेक्शन में जा रही है, तो ये भी माइनस आई आर टू. ये क्या होगा इक्वल, हमने कर दिया एल्जेब्राइक सम, ये जीरो के इक्वल होगा। ये हमारा किरचॉफ का वोल्टेज लॉ है, ये हमने मैथमेटिकली दिखा दिया एक सैंपल सर्किट लेके। मैथमेटिकली इस सर्किट के लिए ये किरचॉफ्स का वोल्टेज लॉ है। अब इसका मतलब क्या है, कॉमन सेंस में थोड़ा समझें। ये किस चीज पर बेस कर रहा है, ये बेस कर रहा है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे। याद करिए किरचॉफ करंट लॉ में हम किस पर बेस कर रहे थे, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पे। तो यहाँ पर हो रहा है based on conservation of energy, यानी कि जितना आप वोल्टेज गेन दोगे किसी सर्किट में, इस बैटरी ने एक वोल्टेज कुछ दी, उतना ही कंज्यूम होना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। यहाँ पर यही अब एग्जाम्पल थोड़ा सा मैं ले रहा हूं। यहाँ पर ये सपोज कीजिए एक रियल नंबर्स के साथ ले लेते हैं थोड़ा एग्जाम्पल। ये फोर ओम का है, ये फोर ओम का है और ये बारह वोल्ट का है। करंट निकाल सकते हैं क्या, कितना करंट होगा? देखिए ये सीरीज में है तो ऐड हो जाएगा। अभी तक हम किरचॉफ की बात नहीं कर रहे, अभी हम जैसे हमें पहले आती थी चीज़ें सॉल्व करना सर्किट उस तरह से कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये रिजल्टेंट हो जाएगा एट ओम, सपोज कीजिए ये सोलह वोल्ट है, सॉरी सोलह वोल्ट है, जिससे हमें इजी हो जाए। और यहाँ पर करंट कितना निकलेगा, करंट कैसे निकालते हैं, एक ही फॉर्मूला है, V is equal to I R. तो हमें निकालना है करंट, R पता है, V पता है, V है सिक्सटीन, I क्या है निकालना है, R पता है सर एट है, एट को इस तरफ ले जाएं तो I आ जाएगा टू एम्पेयर, यानी कि यहाँ पर दो एम्पेयर का करंट बैटरी से चलेगा। अब क्या ये करंट चेंज होने वाला है? नहीं, कोई भी जंक्शन नहीं है, कहीं से भी जुदा नहीं हो रहा, कहीं भी इकट्ठा नहीं हो रहा करंट। तो ये टू एम्पेयर यहाँ से क्रॉस करेगा, यहाँ भी टू एम्पेयर रहेगा, यहाँ भी टू एम्पेयर रहेगा। अब आप क्या बता सकते हैं कि यहाँ पर कितना वोल्टेज ड्रॉप होगा और यहाँ पर कितना वोल्टेज ड्रॉप होगा? सिंपल सी बात है, सेम फॉर्मूला। यहाँ पर हमें वोल्टेज ड्रॉप नहीं पता, पर आई तो पता है, करंट तो दो एम्पेयर का ही जा रहा है, आर भी पता है चार। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, देखिए टू इंटू आर, यानी कि आर कितना है फोर, टू इंटू फोर। तो यहाँ पर एट वोल्ट का ड्रॉप और यहाँ एट वोल्ट का ड्रॉप, दोनों तरफ एट वोल्ट का ड्रॉप। तो अब आप समझ जाएं कि अगर इनका एल्जेब्राइक सम निकालें, एल्जेब्राइक सम का मतलब क्या है कि प्लस माइनस का ध्यान दें, ये नहीं कि सोलह जमा आठ जमा आठ कर लिया वो जीरो कहां से आ जाएगा। पर जब आप एल्जेब्राइक सम निकालेंगे, एक कोई लूप मान लेंगे, एक डायरेक्शन मान लेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं लेता हूं ये डायरेक्शन, तो अब चलिए यहां से अगर हम ये लूप इस तरफ जा रहे हैं तो पहले इसको कर लेते हैं, सेल को कौन सी डायरेक्शन में जा रहे हैं, पॉजिटिव, तो इसको लिखूंगा मैं पॉजिटिव 16, ठीक है ना। वोल्ट नहीं लिख रहा हूं, सिर्फ वैल्यूज लिख रहा हूं उनकी। अब सम करना है ये, अब देखिए इस लूप में इसका मतलब नहीं कि ये अंदर ही है, इसका मतलब इस लूप में हम चल रहे हैं। तो यहाँ से लूप से गए, ये देखिए ये रेजिस्टेंस आ गई, ये कितने वोल्ट की है बताइए, 8 वोल्ट लिखा जाए या माइनस आठ, यहाँ पर माइनस आठ लिखा जाए, माइनस आठ, और यहाँ पर भी लिखा जाए माइनस आठ। तो यहाँ पर एल्जेब्राइक सम किया तो क्या निकला, 16, ये भी 16, माइनस के 16 हो जाएंगे, तो क्या निकलेगा हमारा, जीरो आंसर निकलेगा। तो देखिए हमने एक सिंपल सर्किट में ये लगा के देखा। पर यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर मैं लूप की डायरेक्शन कुछ और ले लेता, यानी कि जस्ट अपोजिट ले लूं, तो क्या चेंज हो जाएगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तब भी Kirchoffs voltage law ठीक बैठेगा। देखते हैं, जैसे यहाँ पर वही क्वेश्चन है, 16 वोल्ट और यहाँ 4 ओम 4 ओम की बैटरी हम निकाल चुके हैं कि 2 एम्पेयर का करंट होता है, तो दोबारा कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं। अब बताइए किरचॉफ लॉ लगाना है, बट सर डायरेक्शन आप ये लीजिए इस बार उल्टी डायरेक्शन, या तो हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा सकते हैं जैसे इसमें गए, या हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा सकते हैं। तो इस बार चलो एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं। तो अब बताइए सेल से स्टार्ट करते हैं, कौन सी डायरेक्शन में जा रहा है जी, आप नेगेटिव डायरेक्शन में जा रहे हो। सेल में तो क्लियरली पता लग जाता है। तो सर 16 मत लिखना, आपने एल्जेब्राइक सम करना है सारी वोल्टेज गेन्स का और ड्रॉप का। तो वोल्टेज गेन कितनी हुई यहाँ पे माइनस सिक्सटीन, क्योंकि हमारी डायरेक्शन उल्टी थी तो माइनस सिक्सटीन लिख दिया, क्योंकि आपकी डायरेक्शन नेगेटिव की तरफ है। अब यहाँ देखिए करंट यहाँ से जा रहा होगा इस तरह, चेंज कुछ होगा नहीं, 2 एम्पेयर का 2 एम्पेयर यहाँ से वापस आ जाएगा। अब मैं डायरेक्शन में जा रहा हूँ, जब 4 ओम का बैटरी देखा यहाँ, अब मैं कौन से पोटेंशियल की तरफ जा रहा हूँ, मैं हायर पोटेंशियल की तरफ जा रहा हूँ, क्योंकि ये दो पॉइंट अगर देखे जाएं करंट फ्लो कर रहा है इस तरफ, तो ये लोअर पोटेंशियल पे ही होगा। अगला पॉइंट करंट की डायरेक्शन में लोअर पोटेंशियल पे होगा और पिछला पॉइंट हायर पोटेंशियल पे होगा। मैंने जिस तरह से लूप लगाई है उस हिसाब से मैं हायर पोटेंशियल की तरफ जा रहा हूँ। तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी मेरी, ये जो वैल्यू आएगी, ये फिर 8 वोल्ट लिख रहा हूँ यहाँ पर, यहाँ पर फिर 8 वोल्ट वैसे ही आ जाएगा। बट क्या इसको पॉजिटिव लिखना चाहिए नेगेटिव लिखना चाहिए? इसको पॉजिटिव लिखेंगे क्योंकि आप पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहे हो। प्लस एट, दूसरे के साथ भी ऐसे ही होगा क्योंकि डायरेक्शन सेम ही है। प्लस एट, देखिए अब भी जीरो ही आएगा। तो डायरेक्शन चाहे हम लूप की जो मर्जी ले लें, वोल्टेज गेन और वोल्टेज ड्रॉप का सम करने के लिए, एल्जेब्राइक सम करने के लिए, हमें अगर कन्वेंशन हमने ठीक लगाई है, अगर हमें ये दो रूल पता हैं, कन्वेंशंस के कि अगर हम पॉजिटिव पोटेंशियल की तरफ जाएंगे तो पॉजिटिव, नेगेटिव पोटेंशियल की तरफ जाएंगे तो नेगेटिव। अब ये based on conservation of energy principle क्या हो गया, मतलब जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर 16 वोल्ट का, यहां पर 16 वोल्ट का मैं बैटरी दूं और यहां पर कोई लिख दे बच्चा कि जो ड्रॉप हुआ वो 32 वोल्ट का हो गया, गलत हो गया। अरे एनर्जी जितनी दोगे उतनी ही एनर्जी कंज्यूम होगी, ज्यादा कैसे कंज्यूम हो जाएगी? जितनी बिजली घर में आएगी जितनी आप यूज करोगे। ऐसा तो नहीं है कि बिजली आ नहीं रही और आप यूज करे जा रहे हो, ऐसा नहीं होता। ये कौन सा प्रिंसिपल गलत हो रहा है यहां पर? सर आप कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का प्रिंसिपल गलत कर रहे हैं, इसीलिए ये लॉ पूछा जाता है किस पर बेस्ड है। ये लॉ बेस्ड है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के प्रिंसिपल पर। अगर मैं यहां पर एक और गलती करता हूं, 32 की जगह यहां लिखता 2 वोल्ट। अब देखिए 16 वोल्ट की एनर्जी दी जा रही है, 16 वोल्ट गेन दिया जा रहा है और ड्रॉप कितना हो रहा है, 8 जमा 2 10, तो बाकी 6 वोल्ट कहाँ गया? आपने क्या एनर्जी डिस्ट्रॉय कर दी? उसी तरह से जिस तरह से किरचॉफ करंट लॉ में हो रहा था, वहां पे चार्ज डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते थे, उसी तरह से आप एनर्जी भी डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते, एनर्जी भी क्रिएट नहीं कर सकते। जितनी एनर्जी दी जाएगी या वोल्टेज गेन दिया जाएगा उतना ही वोल्टेज ड्रॉप होना है। हाँ, साइंस आप जो मर्जी ले लिए, बट एट लास्ट हमारी वैल्यूज जो हैं किरचॉफ्स लॉ की वो ठीक ही आएंगी।